राके सामत और उनके पती का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है और ये चीजें अब सब को पता चल गई है लेकिन इस बीच एक ऐसी जानकारी सामने आ रही है एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसको देखना और समझना आपके लिए जरूरी है दोस्तों राके सामत ने एक बार फिर से आदिल दुर्रानी का नाम लिया है और बदा जा रहा है कि आदिल दुर्रानी को लेकर उन्होंने एक ऐसी बड़ी बाती कह दी है जिससे अब यह तैह हो रहा है कि वाकई में अब यह पूरा जो विवाद है यह कुछ और संदेश दे चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आकर जिस तरीके से राकी सामन्त ने अपने पती आदिल दुर्रानी को जेल भिजबाया कई संगीत इलजाम लगाया उसके बाद बीच में सलमान खान का भी नाम आया और अब राकी सामन्त यू टर्न लेती भी नजारा रही है जिस तरीके से वेलेंटाइन डे के अपसर पर राकी सामन्त ने अपने पती को लेकर इस बात की तरह पिसारा दिया है कि वो अपने पती को जेल भिजबा कर गलत कर चुकी है और ये फैसला उनके लिए इस जिन्दगी का सबसे बुरा फैसला था जियां वहाथ में फूल लेके सड़कों पर घुम रही है और जिस तरीके से राकी सामन्त का ये आदत है कि वो हमेशा नौटंकी की तरह किसी चीज को पेस करती है और इस चीज को भी राकी ने एक नौटंकी की तरह ही पेस किया है दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजिए वीडियो को लाइ झाल झाल झाल